इसकोलों का क्या जाएगा आंकलन यहां जाने किस आधार पर होगा मुल्यांकन नमस्कार मेरा नाम निहा साहीन है और आप रूबरू बिहार देख रहे हैं राज्य सरकार की द्वारा एक बड़ा कदम उठाया गया है यह कदम राज्य की सभी सरकारी स्कूलों में सिक्षा की गुडवत्ता और बच्चों की समग्र को सुनिशित करने के लिए उठाया गया है बिहार की सिक्षा बिभाग के अपर मुखे सचीव इस सिदार्थ ने सभी जिला सिक्षा परादिकारियों के लिए आदिस जारी किया है यह आदिस अपसे सरकारी स्कूलों में रैंकिंग करने है तो जारी किया गया है राजी के सभी सरकारी स्कूलों में साल में दो बार आकलन किया जाएगा पहला आकलन साल के मार्च महीने में किया जाएगा तो वह दूसरा आकलन नवंबर महीने में किया जाएगा सिक्षब इभाद के द्वारा जारी किये गए अधिसूचना के हिसाब से सभी सरकारी स्कूलों का मुल्यांकन विभिन मानकों पर किया जाएगा उधारन के तौर पर जैसे सिक्षड और अधिगम संसाधनों का उप्योग स्वक्स्ता श्रिकायत निवारन और सहब पार्ठिकरम गतिविध्या सामिल है इन तमाम मानकों के आधार पर सौ अंकों का मुल्यांकन स्कूलों को प्राप्थ होगा सभी सिक्षकों के लिए स्कूलों की रैंकिंग अनिवारे होगी और साथ में उनकी APAR यानि की वार्षीक परदर्श्र मुल्यांकन रिपोर्ट में इस रैंकिंग को सामिल किया जाएगा अरकारी स्कूलों के लिए अलगलंग रैंकिंग फॉर्म तयार किये जा चुके हैं इसमें प्रात्मेक स्कूलों से लेकर उच्च मादमेक स्कूलों तक के लिए अलगलत फॉर्म तयार किये जा चुके हैं इन फॉर्म्स को स्कूलों में परधाना ध्यापक तथा सिक्षक द्वारा बितृत करने का निर्देश जारी किया गया है। इससे सरकारी स्कूलों में सिक्षा की गुर्वत्ता अस्तर को सुधारने में तदा बच्चों की समग्र बिकास में काफी सहायता मिलेगी।